हेलो दोस्तों, Pariksha Plus में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने देखा कि अभी कल आपका पेपर हुआ, बहुत सारे बच्चों ने 28 जुलाई यानी कि LOWER 2 का पेपर था, पेपर दे के आए। आज की तारीख में आंसर के भी जारी कर दी गई, पेपर आपका अपलोड कर दिया गया है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हम आपके सामने, जैसा कि अभी आप रीजनिंग वाले सर भी लेके आए थे, उनका सोल्यूशन लेके आए थे पूरा LOWER 2 का, मैं मैथ सेक्शन का लेके आया हूं। और क्योंकि ये इसलिए ज्यादा जरूरी हो जा रहा है आपका डिटेल्ड सोल्यूशन देखने, मैथ सेक्शन का भी, रीजनिंग सेक्शन का भी, हिंदी का भी, जीएस का भी, सारे सेक्शन को हम कवर कर रहे हैं। और इस बात को एनालाइज करेंगे कि आखिर क्वेश्चन किस टॉपिक से ज्यादा पूछ रहा है, क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है, किस लेवल का पूछ रहा है। हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं, हम अपने वीडियो लेक्चर्स में भी जो हम क्रैश कोर्स चलाए हैं UPSSSC lower का, उसमें भी बता चुके हैं कि ये बहुत ज्यादा जरूरी हो रहा है आज के एग्जाम के ट्रेंड को पकड़ना। अगर हम हर पेपर में बहुत अच्छे से गौर करें तो देखा जाए कि अभी युवा कल्याण का हुआ था, मंडी परिषद का पेपर हुआ था, वीडियो का हुआ था, एक बार फिर से LOWER 2 में उसने साबित कर दिया है कि वो कुछ भी चेंज करने वाला नहीं है, उसका लेवल वही रहेगा, उसके क्वेश्चन नए फ्रेम कर जैसे दे रहा है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन दे रहा है, आप सोचने को मजबूर हो। कोई टॉपिक आसान कर रहा है तो कोई टॉपिक टफ भी कर रहा है, पूरा बैलेंस्ड पेपर बना रहा है। एक बार मैं फिर से बोलूंगा कि जो भी इस समय UPSSSC संस्था का पेपर बना रहा है वो बहुत अच्छा पेपर सेट कर रहा है, और देखा जाए तो गलतियां भी कम से कम ही है। तो मैं एक बार आपके सामने फिर से UPSSSC LOWER 2 का मैथ्स का सॉल्यूशन लेके आया हूं। एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देखेंगे, समझेंगे, उसके पीछे के कॉन्सेप्ट को समझेंगे, कैसे लग रहा है, किस तरीके से करें कि हमारा समय थोड़ा ज्यादा अच्छे से बचे, हमारा टेम्परामेंट अच्छा मैनेज हो, टाइम मैनेजमेंट कैसे करें, स्ट्रेटजी क्या मेंटेन करें ताकि हम एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करें। क्योंकि ज्यादा नहीं, 14-15 सितंबर को ही आपका लोअर का पेपर लगा हुआ है और यहाँ पे ये फिर वीडियो देखना आपका बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो पूरा वीडियो आप देखिए, हम एक एक क्वेश्चन को बहुत अच्छे से समझेंगे। क्वेश्चन ये मेरे पास सेट ए है ना, आपका सामने लिखा हुआ है। ए में मैं मैथ का सेक्शन डिस्कस कर रहा हूं, जिसमें क्वेश्चन नंबर 114 से मैथ चालू हो रहा है, जिसमें पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114 पे। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ भी जाएगा, आ रहा होगा, है ना क्वेश्चन, तो आप यहां से भी देख सकते हैं। मैं सामने स्क्रीन पे देखता रहूंगा क्वेश्चन और आपको सारा सॉल्यूशन कराऊंगा। तो पहला क्वेश्चन मैं पढ़ रहा हूं, दो संख्याओं ए और बी का महत्तम समापवर्तक यानी कि HCF 128 है और ए और बी का लघुत्तम समापवर्त यानी कि LCM 256 है, तो ए गुणे बी का मान क्या होगा। देखिए नंबर सिस्टम में LCM HCF topic पढ़ाते समय मैं आपको स्टार बना के नोट भी लिखवाया था कि जो सबसे इंपॉर्टेंट थिंग है LCM HCF में वो ये है कि दो नंबर N1 और N2 का गुणा उनके बीच का LCM और उनके बीच का HCF के गुणा के बराबर होता है।
क्लास में भी कराते समय आपको बताया हूं, ऑनलाइन वीडियो में भी आपको बताया हूं कि ये फॉर्मूला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब उसे एलसीएम एचसीएफ में ज्यादा डीप में नहीं जाना होता है तो उसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं बचता सिवाय इस क्वेश्चन को देने के लिए। तो एकदम रट लीजिए, जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो आपको यही लगाना है। आपको एलसीएम दिया हुआ है, आपको एचसीएफ दिया हुआ है, एलसीएम दिया हुआ है आपका 128, नहीं सॉरी एचसीएफ दिया हुआ है 128 और एलसीएम दिया हुआ है 256 और n1 into n2 यानी ये a है और ये b है, इसका गुणा पूछ रहा है। तो कुछ नहीं करना है, आपको इसी में गुणा कर लेना है। अभी एक बार आप इसे देखिए, चार ऑप्शन आपको दिया है। ऑप्शन आपका क्या क्या है, 36,868, 38,028, 32,786, 32,768। तो आप एक बार अंदाजा लगा सकते हैं कि 8 6 48 लास्ट में 8 ही आएगा और ये करीबन 2 की पावर कितना लिखा हुआ है, 2 की पावर 7, ये लिखा हुआ है 2 की पावर 8, गुणा करेंगे तो 2 की पावर 15, 2 की पावर 15 लगभग आपका 1000, 2 की पावर 10 1024 होता है। वैसे कर सकते हैं, डायरेक्ट गुणा करके देख लीजिए, आपका उत्तर आ जाएगा। जो इसका उत्तर था वो 32,767 था। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था। मेरे ख्याल से आपको एग्जाम में मुश्किल से 5 से 7 सेकंड, जितना जल्दी आप ये कैलकुलेशन करते हैं, जितना जल्दी आप ऑप्शन ढूंढ पाते हैं, इग्नोर कर पाते हैं, उतना ही जल्दी आपका ये उत्तर आ जाएगा। तो 32,768 इसका उत्तर था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 जो है, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन हमारे लिए कह रहा है कि मान ले, सपोज करना है, एक प्राकृतिक संख्या है, जब n cube को n द्वारा विभाजित किया जाता है तो हमें शेष a प्राप्त होता है। तो चार ऑप्शन दिए आपके सामने, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। A एक पूर्ण घन है, a एक पूर्ण वर्ग है, a दोनों एक पूर्ण घन है और एक पूर्ण वर्ग है, a ना तो एक पूर्ण घन है और ना ही एक पूर्ण वर्ग है। तो दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, क्वेश्चन मैं पढ़ दे रहा हूं। बोल रहा है मान लें n एक प्राकृतिक संख्या है, जब n cube को n द्वारा विभाजित किया जाता है तो हमें शेष a प्राप्त होता है। n एक संख्या है, उसके क्यूब को, n एक संख्या है और उसके क्यूब को 9 से विभाजित किया जाता है, तो बोल रहा है कि हमें क्या मिलेगा। चार ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन ए कह रहा है a एक पूर्ण घन होगा, है, a एक पूर्ण वर्ग है, परफेक्ट स्क्वायर की बात कर रहा है, a दोनों एक पूर्ण घन है और एक पूर्ण वर्ग है, और ऑप्शन डी कह रहा है a ना तो एक पूर्ण घन है और ना ही एक पूर्ण वर्ग है। तो रिमाइंडर कॉन्सेप्ट में मैं आपको यह बताया था कि मान लीजिए कोई नंबर n है और उसे 9 से डिवाइड कर दिया जा रहा है, जहां पे हमें रिमाइंडर r मिल रहा है।
ठीक, अगर मैं इसको क्यूब कर दूंगा तो रिमाइंडर भी हमारा क्या हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। तो बस वो यही बोल रहा है कि जब n cube को 9 से डिवाइड किया जा रहा है तो हमने मान लिया कि रिमाइंडर क्या बचेगा, r cube बचेगा। ठीक, अब वो कह रहा है कि इस ये मान लो r cube बराबर क्या है, a है, तो अगर r cube a के बराबर है तो ये बोला है a क्या है, परफेक्ट क्यूब है, घन है कि वर्ग है। तो आपको साफ साफ दिख रहा है a बराबर भाई अगर r cube है तो इसमें कुछ कहने की बात ही नहीं है, ये तो पूर्ण घन है, तो यही आपका उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। फिर क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन 116 आपकी स्क्रीन पे है, क्वेश्चन पढ़ता हूं मैं। दो वृत्त जो बाहर से एक दूसरे को छूते हैं उनका कुल क्षेत्रफल 490 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, उनके केंद्रों के बीच की दूरी 28 सेंटीमीटर है, तो उनके केंद्रों के बीच कितना अंतर होगा। मैं एक बार डायग्राम बनाता हूं ताकि ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए। बोल रहा है कि दो वृत्त है, दो सर्कल है और दोनों सर्कल बाहर से छू रहे हैं, बाहर एक्सटर्नली टच कर रहे हैं। इसका सेंटर है, ये मान लो C1 मैं बोल दूं, ये सेंटर C2 है, इसका त्रिज्या रेडियस R1 है और इसका क्या है R2। बोल रहा है इनका जो दोनों का क्या कुल क्षेत्रफल कितना है, 490 पाई। आप जानते हो कि किसी भी वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो इसका हो जाएगा पाई r1 square, इसका हो जाएगा पाई r2 square, ये बराबर दे रहा है 490। क्लियर है इतना। फिर बोल रहा है कि R1 और R2 का जो योग है वो कितना दे रहा है, 28। ठीक, अब ये पूछ रहा है आपसे R1 minus R2 क्या होगा। दो इंफॉर्मेशन दिया है, ये 490 पाई है, पाई पाई हर जगह से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा R1 square plus R2 square बराबर 490 आपका बचेगा। दूसरा बचेगा R1 plus R2 बराबर 28, तो R1 minus R2 बराबर पूछ रहा है। सिंपल सा क्वेश्चन था, थोड़ी सी कैलकुलेशन करनी थी। अगर आप तुरंत सोच पाते हो कि R1 plus R2 बराबर 28, आप पेयर बना के देख सकते हो। एक सिंपल एक 14 ले लीजिए, एक 7 ले लीजिए, तो 14 7 21, ये नहीं आएगा, 21 और 7 ले लीजिए, 21 प्लस 7 28 हो जाएगा। इसका अगर स्क्वायर किया जाए तो ये 441, 7 7 49, हाँ ये 490 दे देगा। मतलब कि मैं तो डायरेक्ट सोच लिया कि यहाँ पे एक वैल्यू 21 हो, एक वैल्यू 7 हो, तो यही सेटिस्फाई करेगा जो सम 28 देगा और योग उसका स्क्वायर का योग 490 देगा, तो मैं सीधा माइनस कर लेता, 21 माइनस 7 बराबर 14 आपका उत्तर आ जाता। फिर भी अगर एग्जाम में कई बार होता है टेम्परामेंट इतना नहीं अच्छा होता है या हमारा दिमाग इतना अच्छा काम नहीं करता, अगर कूल होता है टेम्परामेंट तो ज्यादा ही काम कर रहा होता है। फिर भी कई बार ऐसा होता है कि बच्चे घबराए हुए होते हैं, ऑलरेडी परेशान होते हैं, और मैथ ऐसा सेक्शन होता है जो पहले फोबिया होता है, पहले ही डरे हुए होते हैं, तो इतना दिमाग नहीं काम करता कि हम तुरंत वैल्यू सोच पाए।
तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप क्या करो, R1 square plus R2 square बराबर 490 दिया ही है, R1 plus R2 बराबर दिया है, R1 minus R2 पूछ रहा है। आप जानते हो R1 plus R2 का स्क्वायर करोगे तो क्या मिलेगा, R1 square plus R2 का स्क्वायर प्लस 2 into R1 into R2। अगर ये वैल्यू आपको मिल जाए तो ये आप आसानी से निकाल लोगे। इसकी वैल्यू आपको दिया हुआ है कितना, देख लीजिए 490, R1 plus R2 की वैल्यू दिया हुआ है 28, 28 का स्क्वायर कर लेंगे 784 समथिंग आएगा। इसमें से 490 माइनस कर देंगे तो ये 2R1 R2 की वैल्यू आ जाएगा 786 आएगा मेरे ख्याल से, 8 28 64 नहीं 784 ही आएगा, ठीक है। तो 784 में से 490 माइनस कर लेंगे तो ये आ जाएगा 294, ठीक, 2R1 R2। इसी की वैल्यू आप 2R1 R2 की वैल्यू मैं यहाँ पे ये कर दे रहा हूं, है ना, 2R1 R2 की वैल्यू अभी आपको R1 minus R2 निकालना हो, R1 minus R2 निकालना हो तो क्या होगा, इसका स्क्वायर आप जानते हो R1 square plus R2 square minus 2R1 R2। अभी देखिए आपके पास R1 square plus R2 square की भी वैल्यू मालूम है 490, इसी 490 में से 2R1 R2 294 minus कर देंगे तो आपका 196 आ जाएगा, और 196 किसके बराबर होगा, R1 minus R2 के स्क्वायर के, तो R1 minus R2 बराबर हो जाएगा 14। यहां से भी आ गया। हालांकि ये थोड़ा टीडियस था, थोड़ा थकाऊ था, लेकिन अगर आपका दिमाग नहीं काम करता है तो आपको इसके थ्रू जाना ही पड़ेगा, वरना ज्यादा अच्छा है कि आप क्विकली इसे सोच ले जाओ, तो भी हम समय बचा सकते हैं। हमारे पास एक अच्छा तरीका होना चाहिए। क्वेश्चन आसान था, टफ नहीं बोल सकते इसे, थोड़ा कैलकुलेटिव बोल सकते हैं, फिर भी चलो आगे क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। क्वेश्चन कह रहा है नल P और Q एक टंकी को क्रमशः 10 मिनट और 15 मिनट में भर सकते हैं। ठीक, नल P है और नल Q है, वो क्रमशः किसी टंकी को 10 मिनट और 15 मिनट में भर सकते हैं। यदि नल P को खोलने के 3 मिनट बाद Q को खोला जाता है तो टंकी कितने समय में भरेगी? क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, आप देख सकते हो। मैं तब तक रफ कर लूं ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊं। मेरे ख्याल से आपको सॉल्यूशन सब अच्छे से समझ में आ रहा होगा, नहीं समझ में आ रहा है तुरंत comment करिए, ये आपका जन्मसिद्ध अधिकार है, आप कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं, हमसे 100 बार पूछ सकते हैं, हम बताएंगे आपको। कह रहे हैं नल P और की एक टंकी को क्रमशः 10 मिनट और 15, एक नल P है और एक नल Q है, ये 10 मिनट में भर लेता है, ये 15 मिनट में भर लेता है। बस अगर ये दो इंफॉर्मेशन मिल गई तो हमें सब पता चल गया। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। अभी आप देखो, एक आपका नंबर सिस्टम का क्वेश्चन था, है ना, LCM HCF वाला सिंपल वाला, एक आपका सर्कल का क्वेश्चन था, ये आपका किसका है, टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है और हम इसे लगाएंगे। नंबर सिस्टम के दो क्वेश्चन दे चुका है ना, नंबर सिस्टम के दो क्वेश्चन, सर्कल के एक क्वेश्चन और टाइम एंड वर्क के ऐसे लिखते चलेंगे ताकि हमें पता चले कि एनालिसिस कर ले जाएंगे कि किस टॉपिक से कितना क्वेश्चन पूछ रहा है। टाइम एंड वर्क का एक क्वेश्चन हो चुका है। टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन यही है कि P और Q है, एक 10 मिनट में भर रहा है, एक 15 मिनट में भर रहा है। यदि नल P को खोलने के 3 मिनट बाद, कह रहा है कि पहले नल P को खोल दिया गया और उसके 3 मिनट बाद Q को खोला गया, तो टंकी को भरने में कुल कितना समय लगा। तो बस जब भी टाइम एंड वर्क के हमें दो का पता होता है, हम इसका एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम आएगा 30। ये हमारा होता है टोटल वर्क, कुल कितना कार्य किया जाना है। इसे आप 30 लीटर समझो, 30 मिलीलीटर समझो, कुछ भी समझो, ये 30 आपका काम है। अगर ये काम है और ये उसके द्वारा लिया गया समय है तो उसकी कार्य क्षमता क्या होगी भाई, कार्य बटे उसका समय बराबर कार्य क्षमता, यानी कि 3। भाई हर घंटे 3 काम करेगा तभी तो 10 घंटे में 30 कर पाएगा। यहाँ पे मिनट की बात हो रही है तो हर मिनट में 3 काम करेगा तभी तो 10 मिनट में 30 काम कर पाएगा। ठीक ऐसे यहाँ पे हर मिनट में 2 काम करेगा कौन, क्यू, तभी तो 15 मिनट में 30 काम कर पाएगा। और अगर ऐसा हुआ तो ये दोनों मिलके 1 मिनट में कितना काम करेंगे, 5 काम करेंगे। लेकिन केस ये नहीं है। केस क्या कह रहा है, केस कह रहा है पहले भाई पी को खोला गया कितने मिनट तक, 3 मिनट तक, तो ये नहीं खोला गया, ये खोला गया, तो ये तो अपना काम करेगा। कितना काम करेगा, 1 मिनट में 3 काम कर रहा है तो 3 मिनट में 9 काम करेगा। काम टोटल 30 थे, 30 काम में अगर वो 9 काम कर लिया तो काम कितना बचा, 21। काम बचा है 21। करने वाले अब दो लोग हैं, P भी हैं और Q भी हैं। आप जानते हो दोनों लोग अगर 1 मिनट में काम करेंगे तो कितना काम करेंगे, 5। काम कितना किया जाना है, 21, तो 21/5 कितना आ जाएगा, 4 मिनट 12 सेकंड। 4 मिनट लेंगे और ये 12 सेकंड लेंगे। कितना, 21 काम होने में। और जो 9 काम था वो करने में कितना मिनट लगा है, 3 मिनट। तो कुल उत्तर हो जाएगा 3 मिनट ये प्लस 4 मिनट ये प्लस 12 सेकंड ये, यानी कि 7 मिनट 12 सेकंड। ये आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है 7 वर्ष पहले प्रीति और ज्योति की आयु का अनुपात 7:6 था, तो अब से 6 वर्ष बाद निम्नलिखित में से कौन सा उनकी आयु का अनुपात नहीं हो सकता। क्वेश्चन रफ कर लें, आपके सामने स्क्रीन पे है, आपको तो सुविधा मिली होती है क्वेश्चन देखने को, हमें मुड़ मुड़ के देखना पड़ता है, फिर भी चलिए कोई बात नहीं।
क्वेश्चन कह रहा है कि 7 वर्ष पहले, 7 ईयर एगो, है ना, रेशियो कितना दिया हुआ था? 7:6 दिया हुआ था 7 साल पहले। बोल रहा है कि 6 वर्ष बाद यहां से 6 वर्ष प्लस कर दिया जाए, है ना, आफ्टर कौन सा रेशियो नहीं हो सकता? चार ऑप्शन आपके पास दिए हैं, 15 11, 13 11, 15 14, 13 11, 16 15, 13 12। अभी आप देखिए रेशियो के चैप्टर में ये क्वेश्चन रेशियो का आया है, यहीं पे लिख लेते हैं, एक क्वेश्चन आ चुका। रेशियो के चैप्टर में मैं बताया हूं आपको कि जब जब ये साल बढ़ते हैं, अगर साल समान बढ़ रहा है तो ये रेशियो भी समान से बढ़ेगा। रेशियो के एज बेस्ड क्वेश्चन टाइप 2 में आते हैं। लेक्चर में मैं बताया हूं, ऑनलाइन भी लेक्चर पढ़े हैं, आप वहां से देख सकते हैं। क्लास में भी मैं बताया हूं कि जब भी रेशियो का क्वेश्चन होता है और वो एज बेस्ड होता है तो वो किस में आता है? टाइप 2 में आता है। तो टाइप 2 क्या कहता है कि दोनों में अगर समान एजेस बढ़ रहे हैं तो उनका रेशियो चेंज भी क्या होगा? बराबर होगा। हम एक एक ऑप्शन चेक कर लें। अगर 15 और 14 चेक करें तो यहां से यहां तक कितना बढ़ेगा? 8। यहां से यहां कितना बढ़ेगा? 8 6 14, 8 7 15। हाँ, ये हो सकता है रेशियो, सही है। अगर यहां पे ये 13 11 होता तो 6 से 11 होने में कितना आएगा? क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 119 आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। 15 महिलाएं या 9 पुरुष किसी कार्य को 24 दिनों में पूरा कर सकते हैं, तो 15 महिलाएं और 15 पुरुष मिलकर उसी कार्य को कितने दिनों में पूरा करेंगे? टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन नंबर ये 2 है, है ना, यहाँ पे मैं 2 कर लूं। एक क्वेश्चन आपका पाइप एंड सिस्टम पे आया, है ना, पानी की टंकी पे आया। एक क्वेश्चन आपका मैन डेज पे आया। और मैं क्लास में बताया भी हूं कि दोनों टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। इस समय कहां time and work, ratio, profit loss, percentage, सबसे ज्यादा नंबर सिस्टम, यही टॉपिक तो ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। और फिर आपका उधर ज्योमेट्री में मेंसुरेशन में एक एक क्वेश्चन सिलेंडर से पूछ लेगा, गोला से पूछ लेगा, है ना, या फिर आपका सबसे ज्यादा पॉलीगॉन से पूछ रहा है। आप किसी भी मंडी परिषद में देखिए, वहां पे पॉलीगॉन से पूछा क्वेश्चन आया। आप इस पेपर में भी पॉलीगॉन के क्वेश्चन करेंगे। तो ये क्वेश्चन पहले देखते हैं। बोल रहा है 15 महिलाएं या 9 पुरुष किसी कार्य को 24 दिनों में पूरा करते हैं। मैं रफ कर लूं इसे। 15 महिलाएं या 9 पुरुष। महिलाओं को मैं वोमेन से लिख रहा हूं, डब्ल्यू से, और या लिखा है, या मतलब बराबर, बीच में बराबर आता है या में, और में प्लस आता है। 15 महिलाएं या 9 पुरुष, पुरुष मतलब मैन, हम किसे डिनोट करेंगे? एम से। बोले किसी कार्य को 24 दिन में कर रहे हैं, इसे करने के लिए कितना समय ले रहे हैं? 24 दिन ले रहे हैं। फिर क्या कह रहा है, तो 15 महिलाएं और 15 पुरुष कितने दिन में करेंगे? वो पूछ रहा है आपसे 15 महिलाएं प्लस 15 पुरुष कितने दिन ले लेंगे कार्य को पूरा करने में। जब या का केस होता है तो हमारा काम आसान होता है मैन और डेज में। बस आप सिंपल कंपेयर कर लो भाई, 15 आदमी बराबर कितना, 15 औरत बराबर कितना, 9 पुरुष। तो आप सीधा करो, लिख लिए हमें चाहिए क्या? 15 औरत 15 आदमी, किसी को भी आप निकाल लो, एक आदमी बराबर क्या आ जाएगा? 15/9 है। अभी हाँ पूछ रहे कि 15 पुरुष और 15 महिलाएं मिलके कितने में करेंगे? तो भाई अगर एक आदमी कितना 15/9, तो 15 कितना हो जाएगा? 15 आदमी 15 गुणे 15/9, 225/9। बस ये 3 पचे 15, एक 3 इधर रहेगा इधर, यानी कितना आ जाएगा? 25 दिन में। समझ में आ रहा है? 15 आदमी या 9 आदमी या 15 औरत कितने दिन में कर रहे थे? 24। हम वहां से कंपेयर किए, एक आदमी और औरत का रिलेशन निकाले तो वहां से पता चला कि 15 आदमियों का काम 25 महिलाओं के काम के बराबर है। तो बस यहीं से अब हम इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। अगर 15 आदमी बराबर 25 महिलाएं, तो 15 महिलाएं ये और ये 15 आदमी बराबर 25 महिलाएं ये बराबर कितना हो जाएगा? 40 महिलाएं कितने दिन में काम करेंगे, ये आपसे पूछ रहा है। आपको दिया हुआ है कि 15 महिलाएं 15 औरतें कितने दिन में कर रहे हैं? 24। आपसे पूछ रहा है 40 महिलाएं कितने दिन में कर लेंगे। तो भाई 15 महिलाएं 24, तो एक महिलाएं कितना? 24 गुणे 15, तो 40 महिलाएं 24 गुणे 15/40, 5 3 15, 5 8 40, 8 3 24, कितना आ जाएगा उत्तर भाई? 9। 9 उत्तर आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जल्दी से, टाइम एंड वर्क के दो क्वेश्चन हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 120 आपके सामने है, सेट ए के हिसाब से कह रहा है रीता, मीना और सीता किसी कार्य को क्रमशः 6 दिन, 9 दिन और 12 दिन में पूरा कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ कार्य किया और उसे पूरा किया, है ना। फिर बोल रहा है और 26,000 अर्जित किए, जो काम किए उसका कितना मिला? 26,000 मिला। तो रीता का हिस्सा कितना है? फिर से क्वेश्चन कहां से आया? टाइम एंड वर्क से। एक क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का और बढ़ गया। क्या बोल रहा है कि 3 लोग हैं, है ना, कौन कौन है? रीता है, सीता है और रीता है, मीना है और सीता है। कितना समय ले रहे हैं? 6 दिन, 9 दिन, 12 दिन, है ना। इनके द्वारा लिया गया समय का अगर अनुपात निकाला जाए तो 3 दूनी 6, 3 त्रिका 9, 3 चौक 12। ये किसका रेशियो है? टाइम का। और आप जानते हो कि टाइम के रेशियो, नहीं जानते हो तो सीख लो, टाइम के रेशियो का उल्टा क्या हो जाएगा? एफिशिएंसी का रेशियो। तो ये 1/2 is to 1/3 is to 1/4।
क्लियर? ऐसे तो ये सिंप्लीफाइड रेशियो है नहीं, हमें इसे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, उसके लिए एलसीएम लेना पड़ेगा। एलसीएम लेके हम सब में क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, और 12 से गुणा कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा 6, ये हो जाएगा 4 और ये हो जाएगा 3। यानी कि एफिशिएंसी का स्टैंडर्ड रेशियो 6:4:3 है। अब अगर उनकी कार्य क्षमता का रेशियो ये है, कुल कितने रुपए मिले हैं भाई उन्हें, 26,000 रुपए उन्हें कुल मिले हैं। तो रीता को कितना मिला यही पूछ रहा है। रीता भाई 6 रेशियो के बराबर पैसा पाएगी, तो आपका टोटल कितना है 6 4 10 3 13। अगर 13 रेशियो बराबर 26,000 तो एक रेशियो बराबर 2,000, तो 6 रेशियो बराबर 12,000, और यही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। क्लियर है बात को? तो इतने आसान क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, क्वेश्चन कुछ भी टफ नहीं है, लेकिन कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, आपको हर कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करने जाते हो तो एक दो क्वेश्चन एक दो सेक्शन से आपका नहीं चलेगा। कंपटीशन बढ़ रहा है, बच्चे मेहनत कर रहे हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं। हमारी तो लाइब्रेरी में बैठे बैठे 18-18 घंटे पढ़ रहे हैं बच्चे, उनका नहीं होगा तो किसका होगा? आपको भी मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत स्ट्रेटेजिक करनी पड़ेगी। जितनी अच्छी स्ट्रेटेजी उतनी अच्छी मेहनत आपकी रंग लाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, मैं भी देख लूं। क्वेश्चन कह रहा है एक रेसिंग कार ने एक समान गति से 600 किलोमीटर की दूरी तय की, ठीक। यदि इसकी गति 50 किलोमीटर पर आवर अधिक होती तो उसे उस समान दूरी को तय करने में 2 घंटे कम लगते। तो रेसिंग कार की गति कितनी थी? ये आपसे सिंपल सा क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। भाई एक रेसिंग कार है जिसे कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना है, 600 किलोमीटर का। अब ये इसके साथ कंडीशन लगा रहा है कि पहले जिस चाल से चल रहा था वो तो ठीक है, अगर चाल 50 किलोमीटर प्रति घंटे से ज्यादा बढ़ जाती तो उसे 2 घंटे कम लेने लगते। तो भाई बस सिंपल सी बात है, आप जानते हो इसमें पूरे पूरे स्पीड टाइम डिस्टेंस के चैप्टर में यही आपको याद रखना है, speed is equal to distance upon time. इसके अलावा कोई कॉन्सेप्ट लगता ही नहीं है, यही चलेगा। तो speed is equal to distance upon time, time is equal to क्या हो जाएगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। बस यही से हम कर लेंगे। T1 पहले क्या था, अगर 600 उसे चलना था और पहले कितने से चल रहा था, x से चल रहा था, तो टाइम ज्यादा लगेगा। अभी कितना है, 600 डिस्टेंस x plus 50 से ट्रेवल करना है, और इस टाइम में भाई T1 है पहले वाला और ये बाद का टाइम है, इसके इसके बीच का अंतर कितना दे रहा है, 2 घंटे दे रहा है। ठीक, हम इसे हटा देते हैं। X की वैल्यू पूछ रहे हैं, अगर आप ऐसे करोगे तो आपका क्या करेगा, क्वाड्रेटिक बनेगा, थोड़ा टफ जाएगा। इससे ज्यादा अच्छा ऑप्शन क्या है कि चार ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन आप उठाओ, पुट करो, आंसर निकालो, आगे बढ़ो। तो सबसे पहले जो सबसे अच्छा सा ऑप्शन दिख रहा है मैं उसी को देख लूं। 75, 125, 100, 150, 100 को सेट कर लेते हैं। 100 को अगर रखते हैं तो 600 बटे 100 माइनस 600 बटे 150, यही पे काम बन गया। ये आएगा 6, ये आएगा 4, 6 माइनस 4 2, सेटिस्फाई कर गया। इसका मतलब 100 ही आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो देखिए ये क्वेश्चन कहां से था, टाइम स्पीड डिस्टेंस से भी आपका एक क्वेश्चन आया।
दो क्वेश्चन नंबर सिस्टम से अभी तक पूछे, कितने क्वेश्चन किए, 2 1 3 3 6 2 8 क्वेश्चन किए हैं, जिसमें अभी तक सबसे ज्यादा वेटेज टाइम एंड वर्क का है और नंबर सिस्टम, बाकी सबसे अभी एक एक क्वेश्चन आया है। चलेंगे देखते हैं किससे कितना क्वेश्चन पूछेगा, देखते चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, ज्योमेट्री का आ गया, ट्रायंगल से क्वेश्चन पूछ लिया है। अच्छा एक बात देखिए, जो भी पेपर सेट कर रहा है बहुत अच्छा पेपर सेट कर रहा है, मैं फिर से बोलूंगा, कोई भी टॉपिक को छोड़ नहीं रहा है। मैथ में जितने पॉसिबल चैप्टर हो सकते हैं वो चाहे एक क्वेश्चन पूछेगा, लेकिन आपको आराम नहीं करने देगा, आपको उस एक क्वेश्चन के लिए चैप्टर पढ़ना पड़ेगा। अभी तक आप सोचते थे ना कि ये चैप्टर नहीं पढ़ेंगे तो हमारा काम बन जाएगा, नहीं बनेगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं। ट्रायंगल ABC में P और Q क्रमशः AB और AC के मध्य बिंदु हैं और PQ parallel BC है। यदि AP is equal to x, AC is equal to x plus 9, screen पे क्वेश्चन है पढ़ते रहिए, AB is equal to x plus 13 और AQ is equal to x minus 2 है, तो x का मान ज्ञात करें। ज्योमेट्री का क्वेश्चन है, ज्योमेट्री में कहां से, ट्रायंगल से लिख लेते हैं। और क्वेश्चन भी बहुत ही सिंपल है, कह रहा है कि एक ट्रायंगल, एक त्रिभुज है ABC, जिसमें P और Q उसकी मध्य बिंदु है। साथ में यह भी बोल रहा है कि जो PQ है वो BC के पैरेलल है। तो जब भी आप ट्रायंगल पढ़ते हो, उसमें सिमिलरिटी पढ़ते हो, सबसे पहला कॉन्सेप्ट ही पढ़ते हो। कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा जो ट्रायंगल या ज्योमेट्री का चैप्टर पढ़ेगा उसमें ट्रायंगल पढ़ेगा और ये थ्योरम बिना पढ़े निकल जाए। ये थ्योरम यही करता है कि अगर ये मिड पॉइंट है और इसके पैरेलल है तो AP upon AB बराबर AQ upon AC होता है। क्यों? क्योंकि ये वाला त्रिभुज इस पूरे वाले त्रिभुज के क्या होता है, सिमिलर होता है। तो बस यही लगा देना है। इसकी वैल्यू कितना दे रखा है, AP बराबर x दे रखा है, हमने इसे x लिख दिया। फिर क्या बोल रहा है, AC बराबर x plus 9 दे रहा है, हमने पूरे को x plus 9 रख दिया। फिर क्या बोल रहा है, AB is equal to x plus 13, इस पूरे को x plus 13 बोल रहा है, ये भी रख दिया। और फिर QC कुछ दे रहा है, AQ, हाँ AQ दे रहा है, AQ बराबर क्या हो जाएगा, x minus 2, हमने ये भी रख दिया। बस यही आप लगा दीजिए, आपको x upon x plus 13 बराबर x minus 2 upon x plus 9, यही सिंपल सा करना है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, x square plus 9x बराबर x square minus 2x, x square minus 2x फिर प्लस 13x minus 26, यही तो सॉल्व कर लेना है। X square x square क्या हो जाएगा, कट जाएगा, 9x इधर आएगा 11x हो जाएगा, इधर 13 भी उधर ही ले लीजिए, यहाँ हो जाएगा 11x उधर ले जाएगा तो ये 2x और माइनस 26 इधर आ जाएगा, प्लस का 26 हो जाएगा, x बराबर आपका 13, उत्तर हो जाएगा जो आपका ऑप्शन डी है। क्लियर? तो ये देखिए कितना सिंपल सा थ्योरम पे क्वेश्चन था, हर टॉपिक से कवर करेगा, बहुत अच्छा पेपर सेट करते हैं ये लोग, मजा आ जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 कह रहा है पिंटू ने 10% हानि पर एक वस्तु बेची, यदि उसने इसे 180 अधिक पर बेचा होता तो उसे 2% का लाभ हुआ होता, तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? पहले जब बेच रहा है तो उसे 10% की हानि हो रही है यानी कि लॉस हो रहा है। दोबारा जब बेच रहा है तो उसे 2% का लाभ हो रहा है, है ना, यानी कि प्रॉफिट हो रही है। लेकिन इसके ऐसा करने पे इसके बीच में उसे कितने रुपए ज्यादा मिल गए? 180 रुपए ज्यादा मिल गए। मतलब जब ये 2% प्रॉफिट में होगा तो एसपी कितना होगा भाई? 100% प्लस 2% 102%, और यहाँ पे एसपी कितना होगा? 10% लॉस में, इसका मतलब 90%। तो ये बस कहना चाह रहा है कि 102% में से 90% माइनस कर दिया जाए तो उसे 180 रुपए अधिक मिलता है। ठीक, तो बस कितना 12% बराबर 180। तो आपसे सीपी पूछ रहे हैं, सीपी अपने आप में कितना होता है? 100% होता है, तो 180 बटे 12 गुणे 100 कितना आ जाएगा? 12 एक कम 12, 12 पंचे 60, यानी कि 1500 रुपए उसकी क्या थी? सीपी थी। जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये प्रॉफिट लॉस का था, यहाँ पे देख लेते हैं, प्रॉफिट लॉस ऊपर लिखते हैं, है ना, प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन था एक क्वेश्चन। अभी आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन कह रहा है कनक अपनी धनराशि में से 30 पेन या 50 पेंसिल खरीद सकती है, वह अपना 80% धन खर्च करती है और 10 पेन खरीदती है। शेष धनराशि के साथ वह अधिकतम कितनी पेंसिलें खरीद सकती है? ये क्वेश्चन का जो डाटा दिया हुआ है ये मुझे थोड़ा सा गलत लग रहा है, इसे हम बाद में भी देख लेंगे क्वेश्चन को, है ना। अभी आप इस जब तक फाइनल आंसर की नहीं आ जाती तब तक हम एग्जैक्टली इसे डेटा इसका गलत लग रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे स्किप करते हैं। क्वेश्चन नंबर 127 क्या है, 3000 की एक धनराशि को दो भागों x बड़ा भाग और y छोटा भाग में उधार दिया जाता है। ठीक, कोई धनराशि है 3000 की है, दो भागों में दिया जा रहा है, एक x में एक y में। X बड़ा भाग है और y छोटा भाग है। अब कह रहा है कि अगर छोटे भाग को यानी कि y को 10% प्रतिवर्ष और x यानी बड़े भाग को 20% प्रतिवर्ष पर की दर से उधार दिया जाता है। ठीक, फिर बोल रहा है यदि एक वर्ष में कुल 500 ब्याज अर्जित होता है तो y छोटा भाग किसके बराबर है। पहली बात तो इस क्वेश्चन में आप अगर आप स्क्रीन पे देखो तो इसने कहीं जिक्र ही नहीं की कि ये जो ब्याज दिया जा रहा है ये सीपी पे दिया जा रहा है, सॉरी सीआई पे दिया जा रहा है या एसआई पे दिया जा रहा है, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो टाइम का ड्यूरेशन है वो कितना दिया है, केवल 1 ईयर का दिया है। तो 1 ईयर में सीआई और एसआई दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। हम समझ सकते हैं कि केवल किसका केस है, एसआई का केस है। तो बस ये कह रहा है कि 3000 रुपए को दो भागों में बांट रहा है, एक एक्स को एक वाई को। वाई छोटा भाग है, है ना, और x बड़ा भाग है। बोल रहा है x को जो बड़ा भाग है उसे 20% पे, y को 10% पे दे रहा है और कुल में उसे 500 रुपए मिल रहा है। अगर 500 रुपए ब्याज मिल रहा है तो उसको कुल प्रॉफिट कितनी हो रही है, 500 कितने पे, 3000 पे, कितना परसेंट हो जाएगा, ये पूरा काट दो 6, यानी कि 100/6 या 50/3% उसका कुल फायदा है। एक तरफ 10% का फायदा, एक तरफ 20% का फायदा और टोटल इसका एवरेज फायदा 50/3% पे। ऐसे केस में हम क्या लगा सकते हैं, एलिगेशन लगा सकते हैं। और जैसे ही एलिगेशन लगाएंगे, इसमें से अगर इसे माइनस करेंगे, भाई 50/3 बड़ा होगा तो इसमें से ये माइनस होगा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 50 माइनस 3, 20/3 इधर आ जाएगा और इसमें से ये माइनस हो जाएगा तो कितना आ जाएगा, 10/3, यानी इसके इसके बीच का रेशियो आ जाएगा 1:2। अभी आप देखो y और x के बीच का रेशियो कितना है, 1:2, ठीक। टोटल कितना है 3000, तो 2 1 3 रेशियो बराबर 3000। Y का जान रहा था, पूछना चाह रहा था, तो y कितना हो जाएगा, एक रेशियो बराबर 1000, यानी जो राशि y पे है, छोटी वाली है, वो कितनी होगी, 1000। ऑप्शन ए आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 128 है, कह रहा है 6 सेंटीमीटर व्यास और 32 सेंटीमीटर लंबाई वाली एक एल्युमिनियम की तार को एक गोले के आकार में बनाने के लिए पिघलाया जाता है तो उस गोले की त्रिज्या कितनी होगी। क्वेश्चन स्क्रीन पे है, देख लीजिए आप। सिंपल सा बोल रहा है कि एक तार है, उसे गोले में पिघलाया जा रहा है। जब भी कोई दो ऐसी बॉडी जो पिघलाई जाती हैं तो उनका आयतन क्या होता है, बराबर रह जाता है। अच्छा, इससे पहले वाला क्वेश्चन क्या था, CISI का था, लिखते चलते हैं, CISI का एक क्वेश्चन। हाँ, अब ये किसका क्वेश्चन है, ये बोल रहा है मेंसुरेशन का क्वेश्चन है। मेंसुरेशन में एक तार किस शेप का होता है, सिलेंडर का, है ना, बेलनाकार होता है। किसमें बदला जा रहा है, गोला में, है ना, स्फीयर में। दोनों किसमें भले पिघला के बनाया जाए, वॉल्यूम क्या रहेगा, सेम रहेगा। तो पहले वॉल्यूम क्या रहेगा भाई, उसका व्यास यानी कि डायमीटर कितना दिया हुआ है, 6 सेंटीमीटर, तो रेडियस हो जाएगा 3 सेंटीमीटर। रेडियस 3 सेंटीमीटर है, हाइट कितना दिया हुआ है, 32 सेंटीमीटर हाइट आपका दिया हुआ है, ठीक। अभी हाइट 32 सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसका रेडियस 3 सेंटीमीटर दिया हुआ है, इसका रेडियस आपसे पूछना चाह रहा है, तो बस वॉल्यूम आप दोनों तरफ बराबर कर दो, इधर हो जाएगा पाई are square H, R1 इधर लगा लें और इधर हो जाएगा 4/3 पाई R2 का क्यूब, पाई पाई कट जाएगा, क्लियर है। R1 square की वैल्यू 3 गुणे 3, 32 की h की वैल्यू 32, इधर लिख लें 4/3 R2 का क्यूब, हमें यही चाहिए। ये 4 इधर कितनी बार काटेगा, 8, 3 आके कर ले, 3 गुणे 3 गुणे 3 गुणे 8, इसका ही क्यूब लेना है, R2 का क्यूब, इसका क्यूब रूट लेंगे तो R2 बराबर हो जाएगा 3 गुणे 2, 8 2 का क्यूब होता है, कितना हो जाएगा 6 आपका उत्तर हो जाएगा। आसान क्वेश्चन था, सिंपल कॉन्सेप्ट था, हर टॉपिक से क्वेश्चन दिया है लेकिन सब आसान दिया है, बेसिक कॉन्सेप्ट पे ही वो गया हुआ है, कुछ अलग नहीं किया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने है। क्वेश्चन कह रहा है एक पूर्ण वर्ग में यदि इकाई का अंक 4 होता है तो उसके वर्गमूल में इकाई का अंक कितना है। फिर से कहां से क्वेश्चन? नंबर सिस्टम से। नंबर सिस्टम क्या हो गया? 3, यूनिट डिजिट। मैंने लेक्चर में आपको यूनिट डिजिट बहुत अच्छे से इसीलिए पढ़ाया है क्योंकि वो पूछ रहा है यूनिट डिजिट से, रिमाइंडर कॉन्सेप्ट से, रेशनल इरेशनल नंबर से क्वेश्चन पूछ रहा है, नंबर सिस्टम से बहुत सारे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अगर आप UPSSSC की तैयारी कर रहे हो, UPSSSC में किसी भी एग्जाम की, वो हर टॉपिक से क्वेश्चन पूछेगा। हाँ, क्वेश्चन कह रहा है एक पूर्ण वर्ग में यदि इकाई का अंक 4 है, पूर्ण वर्ग की बात कर रहा है, परफेक्ट स्क्वायर की बात कर रहा है, इकाई का अंक क्या बोल रहा है? 4 है, यूनिट डिजिट अगर 4 है, मैं कह रहा हूं कुछ भी हो, यहाँ पे ये 4 है, तो बस ये पूछना चाह रहा है कि अंक का इकाई की अंक कितना होगा, जो मेन नंबर है, नंबर के यूनिट डिजिट पे क्या होगा। ऑप्शन दिया, ऑप्शन से आप अंदाजा लगा लोगे भाई। अगर यहाँ पे 4 है तो आप जानते हो 1 का अगर स्क्वायर करोगे तो 1 आएगा, 2 का करोगे तो 4 आएगा, 3 का करोगे तो 9 आएगा, 4 का करोगे 6 आएगा, 5 पे 5 ही आता है, 6 पे 6 ही आता है, 7 पे 9 आएगा, 8 पे 4 आएगा, 9 पे 1 आएगा, 0 पे 0 आता है। 4 कहाँ कहाँ मिल रहा है? या तो 2 पे मिल रहा है या तो 8 पे मिल रहा है, इसलिए नंबर के यूनिट डिजिट पे क्या होगा? या तो 2 होगा या तो 8 होगा। तो ऑप्शन आपका सी सही होगा। जल्दी से क्वेश्चन नंबर 130 पे आते हैं। क्वेश्चन ओरली ही हो जाएगा। बोल रहा है दो अभाज्य युग्म संख्याएं a minus B और a plus B के लिए a और b क्या है। फिर से कहां से भाई, कहां से? नंबर सिस्टम से। और नंबर सिस्टम से क्वेश्चन इस बार कहां से पूछा? को प्राइम से। प्राइम में नहीं, को प्राइम से पूछ रहा है, है ना। और को प्राइम में नहीं, ये ट्विन प्राइम की बात कर रहा है। ये बोल रहा है अभाज्य युग्म, ट्विन प्राइम। मैं आपको बता चुका हूं पहले ही कि ट्विन प्राइम संख्याएं कौन सी होती हैं? ऐसे प्राइम नंबर्स जो करीब करीब हो और उनके बीच का अंतर क्या हो? 2। जैसे 3 और 5, 11 और 13, 41 और 43, ये क्या है? ये ट्विन प्राइम है। बोल रहा है कि अगर a plus B बराबर 43 हम मान लें, एक नंबर ये है, और a minus B 41, बोल रहा है ये और ये ट्विन प्राइम है, ट्विन प्राइम है, मैंने मान लिया। तो बोला है a और b क्या होंगे? a भी निकालने, a निकालोगे तो इन दोनों को जोड़ोगे, इन दोनों को अगर जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा भाई? 2a बराबर 3 1 4, 4 4 8 84, तो a बराबर 42, और ऐसे b बराबर इसमें से इसे माइनस करोगे तो 2b बराबर 2, तो b बराबर 1, a बराबर 42 और b बराबर 1। आप कोई भी ले लोगे, 3 5 ले लो, 11 13 ले लो, कुछ भी ले लो, b की वैल्यू हमेशा 1 ही मिलेगी क्योंकि इनके बीच का अंतर ही 2 होता है। ठीक, अगर अंतर 2 होता है तो माइनस करोगे तो 2b बराबर 2 यानी b बराबर 1 आएगा। तो अगर b की वैल्यू 1 आएगा और ये वैल्यू कुछ भी हो, मैं कह रहा हूं कुछ भी हो, हालांकि हमेशा इवन ही रहेगी एक ही वैल्यू, तो इसके इसके बीच में कॉमन फैक्टर क्या मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा एक के अलावा। तो ये क्या हो जाएंगे, ये दोनों नंबर ए और बी आपस में को प्राइम हो जाएंगे, सह अभाज्य संख्या हो जाएंगे, यानी कि ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। युग्म अभाज्य ट्विन प्राइम है नहीं भाई, 42 1 ट्विन प्राइम नहीं है। भाज्य संख्याएं जो ऑप्शन सी कह रहा है भाज्य संख्याएं, ये तो है नहीं भाई, है ना, एक ना कंपोजिट है ना प्राइम है, एक को अलग ही रखते हैं, ये ऑप्शन कैंसिल हो जाएगा। सम संख्याएं, ये तो सम है लेकिन ये क्या है, विषम है, इसलिए सही ऑप्शन आपका क्या होगा, को प्राइम आपका सही ऑप्शन होगा। नेक्स्ट पे आते हैं, 131 सिंप्लीफिकेशन है, स्क्रीन पे क्वेश्चन है, ये तो आप देखते ही, बराबर √2 plus 1 upon √2 minus 1 और y बराबर √2 minus 1 upon √2 plus 1, है ना, यही दिया हुआ है। वो आपसे पूछना क्या चाह रहा है, x square plus y square पूछना चाह रहा है, x square plus y square आसान है, x square plus y square पूछना चाह रहा है तो x square plus y square बराबर आप जानते हो x plus Y का whole square minus x y, 2xy। अगर ये कर देंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। X plus Y अगर इसे जोड़ेंगे तो अगर इसे जोड़े, रेशनल नंबर को आप जोड़ के देख लो, ये तो सीधा इधर मैं कर दे रहा हूं, चलिए कर ही दे रहा हूं, √2 plus 1 upon √2 minus 1 plus √2 minus 1 upon √2 plus 1। In the denominator क्या है, a minus b a plus b, तो स्क्वायर माइनस बी, यानी कि नीचे तो क्या बचेगा, 1 ही बचने वाला है। ये √2 प्लस 1 का होल स्क्वायर यानी 2 प्लस 1 प्लस 2 √2 और ये 2 plus 1 minus 2 √2 plus 2 √2 minus 2 √2 cut जाएगा, यानी 2 प्लस 1 और 2 प्लस 1 आपका बचेगा, कितना हो जाएगा, 3 3 6, यानी इसकी वैल्यू आ जाएगी 6। किसकी, x plus y की। X plus Y बराबर आपका आ गया 6 और xy की वैल्यू निकालोगे तो इन दोनों का गुणा करोगे तो ये इसे काट देगा, ये इसे काट देगा, 1 आ जाएगा, तो xy बराबर 1 आ जाएगा। वैल्यू पुट कर दीजिए 36 माइनस 2 गुणे 1 2, यानी कि उत्तर आपका आ जाएगा 34। तो आसान सा क्वेश्चन था, नंबर सिस्टम का ही क्वेश्चन था। देख लीजिए नंबर सिस्टम से 5 क्वेश्चन आ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जल्दी से आते हैं। यदि x का 10% बराबर y का 25% हो तो x is to y का रेशियो क्या होगा। आसान सा क्वेश्चन है, x का 10% बराबर y का 25%, एकदम आसान। बस x का 10% है ना बराबर y का 25%, परसेंट लगा है, परसेंट हटाएंगे नीचे 100 आएगा, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, 100 100 फिर से कट जाएगा, 100 100 कट जाएगा। ये 10x बराबर 25y, तो x upon y पूछना चाह रहा है, 25/10 यानी कि 5/2। क्या हो जाएगा, x और y का रेशियो 5:2 हो जाएगा, जो कि ऑप्शन आपका बी है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
जल्दी से स्क्रीन के सामने आपके क्वेश्चन है, कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या है मैं पढ़ दे रहा हूं फिर से। कहाँ का क्वेश्चन, अच्छा ये क्वेश्चन कहाँ का था, ये परसेंटेज का क्वेश्चन था। देखिए सारी टॉपिक कवर कर रहा है। फिर कहां से आया, मैंडे, हाँ टाइम एंड वर्क में मैंडेज का क्वेश्चन फिर से। 4 पुरुष और 6 महिलाएं किसी काम को 8 दिन में पूरा कर सकते हैं, जबकि 3 पुरुष और 7 महिलाएं उसी काम को 10 दिन में पूरा कर सकते हैं। 10 महिलाएं उसी काम को कितने में करेंगे? जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है और का केस है तो हम क्या करेंगे, 4 पुरुष प्लस 6 महिलाएं, है ना, कितने दिन में, 8 दिन में। मैन का डेज से मल्टीप्लाई बराबर इधर भी मैन का डेज से मल्टीप्लाई। 3 पुरुष प्लस 7 महिलाएं, 3 पुरुष प्लस 7 महिलाएं, कितना दिन ये ले रहे हैं, ये 10 दिन ले रहे हैं। बस इसी को बराबर कर लेना है। 8 चौक 32 आदमी, 48 औरतें, 30 आदमी, 70 औरतें। ठीक, 2 आदमी बराबर 70 में से 48 जाएगा 22, एक आदमी बराबर 11 औरतें। रिलेशन आपका निकल गया। ठीक, फिर ये पूछ रहा है कि 10 महिलाएं उसी काम को कितने दिन में करेगा। सिंपल से पूछ लिया, 10 महिलाएं कितने दिन में करेगा। जब आपको पता है 4 आदमी और 6 महिलाएं 8 दिन लगा दे रहे हैं, एक आदमी बराबर 11 औरतें, यानी कि हाँ 4 आदमी बराबर 44 औरतें प्लस 6 औरतें कितने दिन में, 8, यानी 50 औरतें कितने दिन में, 8 दिन में। तो जब 50 औरतें 8 दिन में कर रही हैं तो 10 महिलाएं कितने कर लेंगी, यही तो पूछ रहा है। यहां से यहां आने में 5 से डिवाइड होगा तो यहां पे 5 से क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई, यानी कि 40 दिन इनको लग जाएंगे। आपका ऑप्शन हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 135 बोल रहा है यदि किसी गोले ए की त्रिज्या दूसरे गोले बी की त्रिज्या की आधी है तो ए के आयतन का बी के आयतन के साथ अनुपात होगा। जब त्रिज्या की बात कर रहा है तो आप जानते हो कि गोले में त्रिज्या का क्या जाता है, क्यूब जाता है, तो उसका अगर आधा है उसका क्यूब करेंगे 2 दूनी 4 दूनी 8, यानी सिंपल रेशियो क्या हो जाएगा 1:8। भाई ये volume of A upon volume of B पूछना चाह रहा है। 4/3 पाई r1 cube और ये 4/3 पाई r2 cube. जब r1 r2 का आधा है तो ये r2 upon half करेंगे तो 2 नीचे आएगा। लिखते हैं r1 बराबर r2 का हाफ, तो r2 r2 ऊपर कट जाएगा, यहाँ पे नीचे क्या बचेगा 2 क्यूब बचेगा, ये कट जाएगा, यानी क्या हो जाएगा 1/8, यानी 1:8 का रेशियो हो जाएगा। आसान सा क्वेश्चन था, ये भी कहाँ का था, मेंसुरेशन के दो क्वेश्चन हो चुके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कैलेंडर। एक बात आप ऑब्जर्व किए होंगे, मंडी परिषद में भी यही हुआ, युवा कल्याण में भी यही हुआ, मैथ में वो चाहे 25 क्वेश्चन पूछ रहा है, चाहे 35 क्वेश्चन पूछ रहा है, या कुछ भी पूछ रहा है, उसका पैटर्न कुछ भी हो, लेकिन मैथ के सेक्शन में क्लॉक और कैलेंडर के क्वेश्चन कंटिन्यू पूछ रहा है। क्लॉक कैलेंडर आपको रीजनिंग में मिले ना मिले, आपको मैथ में जरूर मिलने वाला है और लोअर में भी आपका क्लॉक कैलेंडर मैथ के सेक्शन में पूछा जाएगा। इस टॉपिक को पढ़ लीजिए, रीजनिंग वाले सर ने बहुत अच्छी वीडियो डाली है, बहुत अच्छा आपको समझाए हैं। एक बार आप उसे जाइए, देखिए कैसे क्वेश्चन होते हैं, बहुत अच्छे से आप सॉल्व कर पाएंगे, आपका समय बचेगा, आपका क्वेश्चन मिलेगा। एक एक क्वेश्चन जोड़ना है आपको सिलेक्शन लेने के लिए, तो कोई भी कॉन्सेप्ट आपका छूटना नहीं चाहिए। हम नए क्वेश्चन पे आते हैं। हाँ, नया क्वेश्चन आपका किसका है? कैलेंडर का ही है। क्वेश्चन बोल रहा है कि अप्रैल 2001 में, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, किन तारीखों को मंगलवार थे। बस कैलेंडर का है, आप देख लो कि अप्रैल में पहला मंगलवार कब पड़ा था, उस हिसाब से चेक करेंगे तो इसका ऑप्शन 3 पहला ही हो जाएगा। 3, 10, 17 और 24 को मंगलवार पड़े थे। आसान सा है, कर लेंगे इसे आप। 137 को देखते हैं। किसी क्वेश्चन कह रहा है किसी चलते हुए ट्रक को खाली करने के लिए रैंप का उन्नयन कोण 30 डिग्री है, यदि रैंप का शीर्ष जमीन के स्तर से 0.8 ऊपर है तो रैंप की लंबाई कितनी है। अच्छा, इससे पहले वाला क्वेश्चन कहाँ का था? कैलेंडर का क्वेश्चन था, ठीक। अभी क्वेश्चन किससे आ गया? हाइट एंड डिस्टेंस, ट्रिग्नोमेट्री को टॉपिक है ना, हाइट एंड डिस्टेंस से। बोल रहा है कि एक ट्रक है, ट्रक को खाली करने के लिए बस ऐसा एक रैंप है, ये रैंप है, ये ट्रक पे लगाया हुआ है, ये ट्रक है आपका, ऐसे समझिए, है ना, ये आपका आगे ट्रक जा रहा है और ये रैंप लगा है यहां से कुछ उतारने के लिए। तो ये बोल रहा है कि अगर इसकी ऊंचाई 0.8 हो, ये कोण 30 हो, तो ये क्या होगा। तो सिंपल हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है। यहाँ पे साइन आप 30 लगा दो, साइन 30 लगा दो, तो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस 0.8 अपॉन ये आपकी रैंप की लेंथ आ जाएगी, एल लिख लेते हैं। ये होता है 1/2 बराबर 0.8 अपॉन एल, एल बराबर हो जाएगा 1.6 उत्तर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बोल रहा है डेटा संग्रहण का सबसे छोटा भाग 11 है और रेंज 47 है, डेटा के संग्रहण का सबसे बड़ा मान क्या है। स्टेटिस्टिक का क्वेश्चन पूछा, हर बार मंडी परिषद और उसकी तरह स्टेटिस्टिक का क्वेश्चन फिर से पूछा। सिंपल सा बोल दिया है कि कोई भी स्टेटिस्टिक है ना, कलेक्शन, डेटा कलेक्शन है, उसका बोल रहा है कि स्मॉलेस्ट वैल्यू 11 है, स्मॉलेस्ट वैल्यू 11 है और फिर उसका जो रेंज है वो कितना है, 47 है। तो अगर हम स्मॉलेस्ट वैल्यू में रेंज ही जोड़ दें तो हमारा फाइनल वैल्यू मिल जाता है। तो 11 प्लस 47 बराबर कितना हो जाएगा, 7 1 8 4 1 5 58 आपका हाईएस्ट वैल्यू आ जाएगा। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, फिर से कहाँ का आया, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। नंबर सिस्टम में एक और बढ़ा 6। आप देखते रहिए कितना वेटेज बढ़ता चला जा रहा है नंबर सिस्टम का। क्वेश्चन सिंपल सा है, 0.1 into 0.1 plus 0.01 into 0.01 minus 0.1 divided by 10 डिवाइडेड बाई 10 को या 0.1 इंटू फिर से 0.1 कहो, दोनों बात क्या है, सेम है। तो 0.1 इंटू 0.1 पहला वाला और लास्ट वाला क्या हो जाएगा, कट जाएगा, है ना, ये यही हो जाएगा, बटे 10, मतलब यही लिखा हुआ है। क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, अपॉन 0.1 रहेगा, ये तो 0 दे देगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा भाई, ये खिसक जाएगा तो कितना आ जाएगा, 0.001। ये आपका उत्तर आ जाएगा, ऑप्शन बी। 140 क्या है, 10,000 पर 2 वर्ष के लिए 6% वार्षिक दर से साधारण ब्याज। फिर से CI SI का क्वेश्चन, SI का क्वेश्चन है, कहाँ गया CI SI, percentage हटा दी ये है, है ना। एक क्वेश्चन आपका और बढ़ गया, कितना हो गया, 2 हो गया। 10,000 पे 2 वर्ष के लिए 6% का ब्याज पूछ रहा है। ब्याज कितना है सालाना, 6%, कितने साल के लिए, 2 साल के लिए, 2, एक साल में 6% तो 2 साल में 12% हो जाएगा। कितने पे, 10,000 पे। 10,000 का आपको सीधा 12% निकालना है, 12/100, 0 0 कट जाएंगे, उत्तर आ जाएगा आपका 1200। 1200 आपका सही जवाब था। SI CI बहुत ही आसान टॉपिक है, आप लेक्चर देख लें अच्छे से, सब कुछ समझ में आ जाएगा। जिनको भी डर लगता है, खासकर CI part, चक्रवृद्धि ब्याज बहुत सारे बच्चों को डर लगता है कि ये बहुत टफ टॉपिक है, लेकिन सबसे आसान टॉपिक चक्रवृद्धि ब्याज है। आप वीडियो देखेंगे आपको बहुत अच्छा, बहुत मजा आएगा वीडियो सीखने में, ठीक है ना, कॉन्सेप्ट सीखने में। क्वेश्चन नंबर आगे बढ़ते हैं 141 पे। फिर से कहाँ का क्वेश्चन है, कैलेंडर का क्वेश्चन है। बोल रहा है 1 जनवरी 2009 को गुरुवार था, तो 1 जनवरी 2010 को सप्ताह का कौन सा दिन था। सिंपल सी बात है, अगर 1 जनवरी 2009 से 1 जनवरी 2010 की बात कर रहा है, एक साल गया, एक साल में आप जानते हो कितने दिन बढ़ जाता है, एक दिन। तो अभी गुरुवार है तो अगले साल क्या हो जाएगा, शुक्रवार हो जाएगा। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। 142 का देख लेते हैं। यदि किसी वस्तु का लागत मूल्य इसके बिक्री मूल्य का 80% है तो लाभ प्रतिशत क्या है, है ना। किसी वस्तु का लागत मूल्य दिया हुआ है सीपी, इसके बिक्री मूल्य का 80% है, मतलब अगर हम एसपी 100 मान लें, विक्रय मूल्य 100 मान लें, तो सीपी कितना है इसका 80% यानी कि 100। भाई इसमें फायदा हो रहा है नुकसान, फायदा हो रहा है कितने का, 20 का, लेकिन ये फायदा हो किस पे रहा है, सीपी पे, 80 पे। तो बस यही आपसे पूछना चाह रहा है कि उसका प्रॉफिट परसेंट कितना है, 20/80 गुणे 100 यानी कि 25%। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, कहाँ का था, प्रॉफिट एंड लॉस। अभी क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस का आ चुका है, परसेंटेज ये देखो ये कितना हो गया, 2 हो गया, ये भी 2 हो चुका है, ये भी 2 हो चुका है। फिर आते हैं नए क्वेश्चन पे, 143 बोल रहा है कि 2 साल के लिए 5% प्रतिवर्ष की दर से 6000 की राशि क्या होगी जब चक्रवृद्धि ब्याज पर वार्षिक रूप से मिलता है। फिर से CISI का एक बार सिंपल पूछा है SI पे, फिर से क्या पूछ रहा है CI पे, कितना हो गया, ये 3 क्वेश्चन हो गए। क्वेश्चन बोल रहा है कि 2 साल में 5% का ब्याज, 5% पे कितना हो जाएगा। आप जानते हो CI में स्ट्रक्चर क्या बनता है, AAB, 3 साल का होता तो AB A B C B, इस स्ट्रक्चर से सारा काम हो जाता है। हमें 2 साल का निकालना है तो इस स्ट्रक्चर की जरूरत नहीं पड़ेगी, ए ए बी की जरूरत पड़ेगी। 5% के हिसाब से 6000 पे पहला ब्याज कितना मिलेगा भाई, 6000 का 5% कितना होगा, 10% 600 तो 5% 300, यानी ए की वैल्यू 300, तो यहां पे भी 300। अब फिर ये बी क्या होता है, इस ए पे ब्याज होता है, ब्याज पे ब्याज, तो 300 पे 5% के हिसाब से कितना हो जाएगा भाई, 300 का 10% 30, तो 5% 15, यानी बी की वैल्यू 15, यानी टोटल ब्याज कितना मिल रहा है 615। पहले से कितने रुपए थे 6000, तो कितना हो जाएगा 6615 आपका उत्तर हो जाएगा। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर 144 क्या कह रहा है, एक कार 90 किलोमीटर प्रति आवर की गति से चलती है, मीटरों में प्रति सेकंड, मीटर प्रति सेकंड में कार की गति क्या होगी। थोड़ा ट्रांसलेशन एरर है, इंग्लिश में है car moves at the speed of 90 kilometre per hour, what is the speed of the car in metre per second. Kilometre per hour में दिया है, मीटर पर सेकंड में करना ये तो इससे आसान क्वेश्चन तो मेरे ख्याल से कुछ हो ही नहीं सकता। टाइम एंड वर्क नहीं, टाइम स्पीड डिस्टेंस का ये दूसरा क्वेश्चन है, लेकिन दोनों क्वेश्चन आप देखो बहुत आसान आया है। ये तो बहुत ही आसान पूछ लिया, 90 किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में पूछ रहा है, कुछ नहीं करना है, 5/18 से गुणा कर देना, 18 पंचे 90 कितना आ जाएगा 25 मीटर पर सेकंड आपका उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 145 पे जल्दी से आते हैं। एक घड़ी के दोपहर के समय चलाया जाता है, 8:10 पर घंटी का सुई कितने डिग्री चलेगी, है ना। हिंदी में ट्रांसलेशन एरर इसमें भी है थोड़ा बहुत, इंग्लिश में है clock is started at noon by 10 minutes past 8 the hour and has turned through. ये कहना चाह रहा है कि कोई घड़ी है, घड़ी को ठीक नून पे मतलब 12 PM पे है ना चलाया जा रहा है। बोले कि जब 8:10 हो जाएंगे, कब का, शाम का 8:10, हालांकि इसमें बताया नहीं है, है ना, ये घंटे में बोला है कि 8 घंटे 10 मिनट बाद जो घंटे की सुई है वो कितना चलेगी। तो आप सभी लोग जानते हो, क्लॉक में आप पढ़े भी होंगे, रीजनिंग वाले सर बताए होंगे कि घंटे की सुई पूरा 12 घंटे में 360 चलती है, तो एक घंटे में 30 डिग्री चलेगी। एक घंटे में 30 डिग्री तो 8 घंटे में कितना चल जाएगी, 240 डिग्री। अच्छा, अगर मैं होता तो मैं तुरंत ऑप्शन देख के टिक मार देता, क्योंकि केवल एक ऑप्शन 240 से बड़ा है, 245, बाकी सारे 240 से छोटे हैं। 10 मिनट और चलेगा तो डिग्री ज्यादा ही बढ़ेगी ना, तो 240 से ज्यादा ही जाएगा, आपको ज्यादा करने की जरूरत ही नहीं थी, 245 टिक मार देते, आपका उत्तर आ जाता। लेकिन फिर भी अपने कन्वीनियंस के लिए देख लेते हैं, 10 मिनट में कितना चल जाएगी भाई, 12 घंटे के एक सुई में मिनट के कितने, 60 मिनट, तो 10 मिनट में कितना, 1/60 गुणे 10 यानी कि 1/6। 10 मिनट में 1/6 घंटे और चल जाएगी, और अगर 1 घंटे में 30 डिग्री तो 1/6 घंटे में 1/6 गुणे 30 यानी कि 5 डिग्री और घूम जाएगी, तो उत्तर आ जाएगा 240 प्लस 5 यानी कि 245 डिग्री। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है 10 मदों के एक संग्रह के लिए सिग्मा x बराबर 155 है, तो अंकगणीय माध्य क्या है? माध्य मतलब एवरेज पूछना चाह रहा है। 155/10 कर दीजिए, सिग्मा x upon N ही आपका मीन होता है, यही आपका मीन वैल्यू होता है या एवरेज बोल लो। स्टेटिस्टिक का क्वेश्चन एक और है, कितना 2 है ना। ये किसका क्वेश्चन था? क्लॉक का क्वेश्चन था। तो इसका क्या जाएगा 15.5। 155/10 कितना जाएगा 15.5। फिर कह रहे हैं यदि A और B का महत्तम सामान्य भाजक यानी कि GCD, GCD मतलब HCF होता है, और लघुत्तम समापवर्तक बराबर है, तो A और B क्या होंगे? जब भी LCM और HCF आपका बराबर हो जाए, ऐसा तभी होगा जब दोनों नंबर क्या होंगे, बराबर होंगे। जैसे अब एग्जांपल लीजिए, 4 और 6, इसका HCF क्या होगा 2, लेकिन LCM क्या होगा, LCM ज्यादा होगा। जब भी ये बराबर होंगे ये भी, तो इसका भी 2 गुणे 2 और इसका भी 2 गुणे 2, अभी ही HCF और LCM दोनों बराबर होंगे। अगर ये 6 होता तो ये 2 गुणे 3 होता, तो HCF तो 2 होता लेकिन LCM 2 गुणे 2 गुणे 3 हो जाता। तो बराबर जब होंगे तभी LCM HCF बराबर होगा, वरना बराबर नहीं होगा। इसका उत्तर हो जाएगा सी। 148 देखते हैं, प्रसाद और बीजू की वर्तमान आयु, ये किसका क्वेश्चन था? ये भी नंबर सिस्टम का क्वेश्चन था। ओफो, 7 क्वेश्चन दे दिया नंबर सिस्टम का। चलिए फिर आते हैं, रेशियो का क्वेश्चन है, प्रसाद और बीजू, ये तो सेम क्वेश्चन है जैसा अभी हमने रेशियो का क्वेश्चन करवाया था कि रेशियो दिया हुआ है एज का, 5 वर्ष पहले कौन सा अनुपात नहीं हो सकता। तो जब समान वर्ष बीतते हैं तो उनके रेशियो का डिफरेंस भी क्या होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। आप चेक कर लो कौन से में बराबर है, 5:4, ऑप्शन क्या क्या दिया है, अगर 3:2 होता तो 5 3 2 4 2, हाँ ये हो सकता है। 4 3 होता तो 1 1 कम है, हो सकता है। 8 7 होता तो 5 3 8 4 3 7, ये भी हो सकता है। और 9 और 7 होता तो यही नहीं होगा। यहाँ पे 4 और यहाँ पे 3 है ना, बराबर नहीं है, इसलिए ऑप्शन डी नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर 149 देखते हैं। 27 पुरुष प्रतिदिन 5 घंटे काम करके 20 दिनों में एक कुएं की खुदाई कर कार्य पूरा कर सकते हैं। कार्य आरंभ होता है 4 दिन बाद 12 पुरुष, फिर से ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है।
मैंडेज का ही, मैंडेज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक बना दिया इस बार। हाँ, फिर बोले 27 पुरुष 5 घंटे, क्वेश्चन आप देखते रहिए, काम करके 20 दिनों में एक कुएं की खुदाई का कार्य कर सकते हैं। कार्य आरंभ होता है, 4 दिन बाद 12 पुरुष कार्य छोड़ देते हैं। नियत समय तक खुदाई में कार्य को पूरा करने के लिए शेष पुरुषों को प्रतिदिन कितने घंटे कार्य करने की आवश्यकता होगी। क्वेश्चन में ये कहना चाह रहा है कि सबसे पहले केस ऐसा है कि 27 लोग आए, 27 लोग बोले कि भाई मैं रोजाना 5 घंटे काम करके 20 दिन में काम खत्म कर दूंगा, ठीक। लेकिन केस ये बना कि जब कितने दिन का काम हुआ, 4 दिन का काम हुआ, तो 12 पुरुष छोड़ के चले गए, मतलब 4 दिन तो सभी हैं, तो 27 आदमी 4 दिन 5 घंटे काम किए, ठीक। लेकिन 4 दिन बाद कुछ लोग छोड़ के चले गए, कितना, 12 लोग, तो 12 लोग इसमें से छोड़ के चले जाएंगे, बचेंगे कितना, 15। यानी कि अभी 15 लोग केवल हैं और काम को नियत समय में करना है। पहले कितने में, 20 दिन में करना था, 4 दिन बीत चुके तो अभी कितना, 16 दिन में करना है। कितने घंटे प्रतिदिन काम करना होगा ये पूछ रहा है। तो बस इसी को आप सॉल्व कर लो, आपका उत्तर आ जाएगा। ये 27 20 2500 इधर आ जाएगा 2700, इधर आ जाएगा 5 चौक 20, यानी 527 दूना 54, 540 प्लस 15 गुणे 16 एक्स, है ना। इधर लाएंगे माइनस कर लेंगे, 2700 में से 540 माइनस कर लेंगे, 15 गुणे 16 गुणे एक्स, इसे आप सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स बराबर 9 आपका आंसर आ जाएगा। तो हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है एक बहुभुज का सबसे बड़ा कोण 110 डिग्री है, शेष सभी कोणों के माप भी भिन्न भिन्न है, तो बहुभुज की भुजाओं का अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये, अंतिम क्वेश्चन है लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहे एक पॉलीगॉन है, बहुभुज, कितने भी साइड हो सकते हैं, मैं आपको हेक्सागन बना रहा हूं, ठीक, कितने भी हो सकते हैं, ये तो मैं बस केस ले रहा हूं जनरल सा। मान लो ये एन साइडेड पॉलीगॉन है, बोल रहा है कि इसमें एक एंगल जो है वो 110 डिग्री है और वो सबसे बड़ा है। सबसे बड़ा है मतलब अब कोई भी एंगल 110 नहीं हो सकता। दूसरी बात कह रहा है कि बाकी जो भी एंगल हैं, जो भी कोण हैं, वो सब आपस में बराबर नहीं है, सब क्या हैं, अलग हैं, कोई भी किसी के बराबर नहीं है। हो सकता है ये ज्यादा का होता तो ये 6 7 8 बढ़ता चला जाता, कोई उससे फर्क नहीं पड़ेगा। तो पॉलीगॉन है, पॉलीगॉन की साइड नहीं पता करनी है, केवल पता करनी है, इतना बस बोल रहा है कि 110 डिग्री उसका मैक्सिमम एंगल है। ये पूछ रहा है कि मैक्सिमम कितने साइड हो सकते हैं। अभी देखिए क्वेश्चन की खूबसूरती, हमें इस क्वेश्चन को लगाने के लिए सबसे पहली बात तो एक एक ऑप्शन चेक करना पड़ेगा। कैसे चेक करना पड़ेगा ये भी देखिए कि जब भी किसी पॉलीगॉन की बात होती है तो दो चीज तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए जब भी एंगल की बात हो रही हो। एक, पॉलीगॉन का जो एक्सटीरियर एंगल होता है उसका सम हमेशा कितना होता है, 360 डिग्री। जो एक्सटीरियर एंगल होते हैं, मतलब अगर मैं इसे करूं, ये इसे बढ़ाऊं तो ये एंगल, ऐसे इसे बढ़ाऊं तो ये, ऐसे ऐसे इन सबको जोड़ लूं, एक्सटीरियर वालों को जोड़ लूं तो उसका क्या होता है, एक्सटीरियर एंगल का सम 360 होता है। जो दूसरी बात आपके दिमाग में आनी चाहिए वो ये आनी चाहिए कि इंटीरियर एंगल का जो सम होता है वो n - 2 into 180 होता है, ठीक। और इसी कॉन्सेप्ट पे ही ये क्वेश्चन है, लेकिन इस कॉन्सेप्ट का कितना अच्छा यूज किया है आप इस बात को समझना। आपके पास कॉन्सेप्ट केवल इतना है कि n - 2 into 180 ही आपके इंटीरियर एंगल का सम है। एक कोण आपको बोल दिया कि मैक्सिमम 110 है, अब ये पूछना चाह रहा है कि कितने मैक्सिमम साइड हो सकते हैं। देखिए आपके पास कोई भी तरीका नहीं है इसे करने के लिए सिवाय गो थ्रू ऑप्शन के जाने। हम एक एक चेक करेंगे। ऑप्शन आपका दिया हुआ है 5, 4, 6 और 7। मान लिया कि मैक्सिमम साइड अगर 5 हो, इसकी मैक्सिमम साइड क्या हो, 5 हो, तो n की वैल्यू क्या रखेंगे हम, 5 रखेंगे। तो ये क्या हो जाएगा, 5 माइनस 2 3 गुणे 180 यानी 18 3 54 540 डिग्री। इस 540 डिग्री में एक एंगल तो आपका 110 छुपा हुआ है, माइनस कर दीजिए। एक बात तो मालूम है कि किसी भी पॉलीगॉन में जितने एंगल होते हैं उतनी ही साइड होती है, ये बात हमेशा सत्य होती है। जितने एंगल होंगे उतनी साइड, ऐसा नहीं होगा कि एंगल 6 हो और साइड 5 हो, ऐसा नहीं हो सकता। जितने एंगल होंगे उतनी साइड होगी। तो n - 2, n यहाँ पे हम साइड माने कितना गया, 540। 540 में से 110 माइनस करेंगे तो इधर तो 30 बचेगा, 100 उधर जाएगा तो 430। 430 ये जो है ये कौन से हो सकते हैं, इसे छोड़ के बाकी सबका सम। हमने माना है टोटल कितने, 5, तो बाकी कितने बचे, 4, यानी 4 एंगल का सम 430 हो। तो अगर मैक्सिमम 110 है तो हम 109 जोड़ें, उससे एक कम 108, उससे एक कम 107, उससे एक कम 106। इसे जोड़े 8 7 15, 9 6 15, 15 15 30 और 100 100 100 100 400, यानी ये 430 दे रहा है। समझिएगा, हम इन चार एंगल को जोड़ेंगे तो 430 मिल जाएगा और 430 मिलना चाहिए, इसलिए 5 तो पॉसिबल है। नेक्स्ट पे हम ट्राई करेंगे, एक बार हम दोबारा इधर कर लेते हैं। अगर n बराबर 4 रखें, n बराबर 4 रखेंगे तो n minus 2, 4 minus 2 2 और 2 गुणे 180 कितना आ जाएगा, 360। इस 360 में 110 तो यही हो सकता है, 110 यही हो सकता है, तो ये कितना बचेगा भाई, कितना, 6 में से 1 गई 5, 3 में से 1 गई 2, 250। ये 250 कितने लोग मिलके देना है, 4 में से 1 तो 110 है, 3 लोग, तो 3 लोग को ये तो आसानी से जोड़ लो, 8 7 15 150 ये हो गए 100, 250 हो गए। तो ये एक एंगल 100 हो सकता है, 80 हो सकता है, 70 हो सकता है, ये 250 दे देगा, यानी 4 भी पॉसिबल है। अच्छा देखिए, अगर मैं एग्जाम में होता तो मैं तो तुरंत बता देता कि जैसे ही 5 पे इक्वल हुआ अब इससे ज्यादा पॉसिबल नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि एक तो आपका 110 एंगल मैक्सिमम हो गया, अब ये मैंने सारे मैक्सिमम के केस ले लिए हैं, अब इससे ज्यादा मैक्सिमम तो मैं ले ही नहीं सकता हूं। यहां पे ये n की वैल्यू जितना बढ़ाता चला जाऊंगा ये संख्या उतनी ही बढ़ती चली जाएगी, और बढ़ती चली जाएगी तो इसका तो मैक्सिमम सम अब उतना ही देगा। क्लियर? हम इसे चेक कर लेते हैं फिर भी। अगर 6 मान ले, यहीं पे अब हमें क्लियर पता चल जाएगा। अगर n की वैल्यू 6 ले लें, यहीं पे ले लेते हैं, तो यहां पे कितना आ जाएगा, 6 - 2 4 गुणे 180, यानी कि कितना 720। और अगर ये 720 हो गया तो इसमें एक 110 छुपा है जो मैक्सिमम है, कितना हो जाएगा, यहाँ पे 1, यहाँ पे कितना हो जाएगा, 7 में से 1 गई 6, 610। ये 610 का सम कितने लोग मिलके दे देंगे, ये 610 का सम कितने, यहाँ पे हम कितने माने थे, 6 माने थे, तो बच्चे कितने पास 5। 5 लोग में आप मैक्सिमम मैक्सिमम एंगल दे दो, 109 दे सकते हो, 108 दे सकते हो, 107 दे सकते हो, 106 दे सकते हो, 105 दे सकते हो। यही तो 6 लोग हैं तो 5 लोग बचे, क्योंकि एक तो 110 है। अभी आप समझिएगा मैं क्यों 109, 108, 107, 106, 105 ही दे सकता हूं, क्योंकि उसने बोल रखा है कि 110 से ज्यादा हो ही नहीं सकता। तो बस अब उससे जो भी होगा नीचे होगा, मैं मैक्सिमाइज लेके चल रहा हूं। इसे अगर जोड़ेंगे तो 8 7 15, 9 6 15, 130, 15 15 30, 430 तो यहां पे, और 108, 538 ही आ पाएगा। लेकिन हमें चाहिए कितना, 600। वैसे भी 100 100 100 100 सबके पास करीब है, तो ये 500 प्लस देंगे, कितना दे देंगे, बहुत ज्यादा थोड़ी देंगे, 610 नहीं पहुंचा पाएंगे, है ना। आप जोड़ के इसे देख लीजिए, इसलिए ये तो पॉसिबल नहीं हो सकता। तो जब 6 पॉसिबल है ही नहीं तो मैक्सिमम कितने पॉसिबल होंगे, 5 पॉसिबल होंगे, हमें 7 भी चेक करने की जरूरत नहीं है। तो ये बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन था, छोटा सा कॉन्सेप्ट कि किसी भी पॉलीगॉन के, किसी भी बहुभुज के आंतरिक अंतःकोण के सारे कोणों का योग जो होता है n-2 into 180 होता है। लेकिन उसने पूछा कि कितने पॉसिबल वैल्यू हैं। देखिए UPSSSC का हमेशा से ये सिद्धांत रहा है, आज से नहीं, बहुत पहले से। वो पहले लेखपाल वगैरह भी कराते थे। एक क्वेश्चन वो ऐसा देगा जिसपे आप सोचने पे मजबूर हो जाओगे, जिसमें आपको एक्स्ट्रा दिमाग लगाना पड़ेगा। इसलिए मैं बोलता हूं कि जो ये पेपर सेट कर रहा है बहुत बैलेंस सेट कर रहा है। ये बात आप कहीं और से नहीं, ये ज्योमेट्री का क्वेश्चन मैं ज्योमेट्री में डाल देता हूं।
अब मैं एनालिसिस आपको दिखाता हूं कुछ कैसे, और इस बात को समझने की कोशिश करिएगा। मैथ में जितने चैप्टर हो सकते हैं, नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम के बाद रेशियो, रेशियो के बाद वो स्टेटिस्टिक भी पूछ लिया जहां पे एवरेज ले सकते हैं, उसके बाद टाइम एंड वर्क से भी क्वेश्चन पूछा है, टाइम स्पीड डिस्टेंस से क्वेश्चन पूछा है, और कहां से क्वेश्चन पूछा है, प्रॉफिट लॉस से पूछा है, परसेंटेज से भी पूछा है, CISI से भी पूछा है। कोई भी ऐसा टॉपिक नहीं पूछ रहा है। फिर ज्योमेट्री में ट्रायंगल भी पूछा है, ज्योमेट्री में सर्कल भी पूछा है, ज्योमेट्री में आपसे फिर मेंसुरेशन में आया है, वहां पे आपसे सिलेंडर भी पूछ रहा है, वहां पे आपसे गोला भी पूछ रहा है, क्लॉक भी पूछ रहा है, कैलेंडर भी पूछ रहा है। कोई भी ऐसी टॉपिक नहीं है वो छोड़ नहीं रहा है, सबसे चाहे एक ही क्वेश्चन पूछ रहा है वो पूछ रहा है। तो आपको हर टॉपिक पढ़ के जाना है क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है, कंपटीशन बहुत बढ़ रहा है। दूसरी बात ये, अगर एनालिसिस देखा जाए तो नंबर सिस्टम में 7, टाइम एंड वर्क के 4, और बड़े बड़े कौन से दिख रहे हैं, CISI के 3, और ज्योमेट्री और मेंसुरेशन मिला लिया जाए तो 6-7 क्वेश्चन। तो ये जो 4-5 है मैं इधर लिख दे रहा हूं, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर, आप एकदम मत छोड़ के जाना। आप अभी लोअर का एग्जाम लगा हुआ है, नंबर सिस्टम यानी कि संख्या पद्धति, आपका profit and loss, CISI, time and work, और फिर ज्योमेट्री और मेंसुरेशन। प्लस कुछ चीजें सर्टेन है जहां पे आसान क्वेश्चन होता है लेकिन पक्का पूछेगा, जैसे क्लॉक का एक क्वेश्चन, कैलेंडर का एक क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन आपका स्टेटिस्टिक का पक्का 1 से 2 क्वेश्चन पूछेगा। ये 3 मिसलिनियस टॉपिक रख रहा है जो आपसे पूछे रहा है। तो ये आपकी एक एनालिसिस है, इस पे आप क्वेश्चन करिए, प्रैक्टिस करके जाइए, अपना बेस्ट एग्जाम में दीजिए ताकि आप सिलेक्शन लीजिए। हमारी पूरी टीम पूरी कोशिश करती है कि क्या बेस्ट से बेस्ट दे दिया जाए आपको, कितना अच्छा शॉर्टकट दे दिया जाए, कितना अच्छा कॉन्सेप्ट दे दिया जाए कि आपके सारे क्वेश्चन एग्जाम में लग जाए। आप हमारे साथ बने रहिए। जो भी पेपर होते हैं उसके previous year solution, crash course हमारा UPSSSC lower का चल रहा है जिसमें आपको सारे स्टडी मटेरियल दे दिए हैं। जिन लोगों को नहीं मिला है वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाए, टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाए, लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। आप हमसे फेसबुक के थ्रू जुड़ जाइए ताकि आपको मैक्सिमम से मैक्सिमम फायदा हो सके। व्हाट्सएप के थ्रू जुड़ जाइए, सब कुछ मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूं। साथ ही साथ इस पूरे मैथ्स का जो PDF solution है वो भी मैं उसकी लिंक लगा दिया हूं, आप वहां से डाउनलोड करके इत्मीनान के साथ सारे क्वेश्चन फिर से लगा सकते हैं। पेपर का भी लिंक मैंने यहाँ पे लगा दिया है। तो अगर आपको हमारी इतनी मेहनत पसंद आ रही हो तो एक बार तो आपका like करना बनता है, अपने दोस्तों को भी share करिए, प्लस subscribe करिए। और subscribe करने के बाद जो बेल की बटन बगल में है उसे आप जरूर दबा दीजिए, क्योंकि जब भी हम कोई वीडियो आपको देंगे तो आपको पता चल जाए कि हमने कोई वीडियो आपके लिए लाई है जो आपके एग्जाम के लिए जरूरी हो सकती है। हो सकता है कुछ क्वेश्चन उसी वीडियो से आ जाए, तो इस चक्कर में अगर देख लेंगे 4-5 नंबर आपका हो जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं, धन्यवाद।